तो दोस्तों कि आपको भी Play Store से किसी भी एप को इंस्टाल करने में problem देखने को मिल रहा है, जब भी आप अपने Play Store पर किसी भी एप को install करने जारे हैं, कि आपको भी कुछ ऐसा error देखने को मिल रहा है, your device is not compatible with this version का error देखने को मिल रहा है तो ऐसे में आप अपने play store से किसी भी app को install नहीं कर पारे हैं तो दोस्तों मैं आपको बता दूँँगा चाहे आपके पास कोई सा mobile phone क्यों हो Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Techno, Infinix या Motorola या One Plus का phone क्यों हो तो अगर आपको भी अपने mobile phone को play store में किसी भी app को install करने के time ये error देखने को मिल रहा है तो आज किस वीडियो में आपको तीन ऐसी setting बताने वालों जिन तीन settings को enable करने का वाल में guarantee के साथ करता हूं 200% आपकी problem solve होने वाली है तो दोस्तु कैसे आपको इस problem को install कोने हैंने तो सबसे पहले में आपको अपने wail phone की home screen पर आने के button settings को open कर देना है तो आपके समने Sutings को open ses ओपने सब्रवन की devices की open होगे आ जाएगी तो जैसी आप भी अपने mobile phone की settings में सारी-सारी apps को निकलेंगे, तो आपके mobile phone की apps भी कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगी, तो दोस्तों यहाँ पर आपको scroll करने, आपको अपने mobile phone ने play store application को ढूंड के निकलना है, तो कहाँ गया मेरा play store, तो जैसी यहाँ पर scroll करूंगा, यहाँ पर देखे हैं, आप Google Play service आ गया तो आपको Google Play store निकलना है, गुगल क्लीचेसन निकलना है, ग्लीचेस्टे तो आपको पहले गिली चाहरेंगे तो आइधमेटिकर साल्ड हो जाएंगे तो दोस्तों यहांगी सैटिंग नवर फर्स्ट अब आपको आपको आपने वाइलफोन की होम स्किन प्राने के पत प्लेश्टोर को ओपन कर देना है तो जैसी अप आपने प्लेश्टोर के आइडी पर क्लिक करना है तो जैसी आप अपने Play Store की ID पर क्लिक करेंगा तो आपको नीचे Bottom में देख रहे होको Play Points जयiniz पर आपको Settings के अपर क्लिक करना है तो जैसी के सब्सक्राइंग करना है को एक स्टेप बेक ON है तो जएसी एक स्टफ associated है तो आपको वापस से आपने जो पिल स्टोर की ID पर क्लिक करने पर कलिदी काने को यहाँ पर आपके समने